गुरुदेव को हम सबसे पहले कोणवा ले जाएंगे नहीं पर गुरुदेव को रखेंगे उसके बाद कल सुबे प्राता आठ बजे महां से पालकी निकालेंगे और उसके बाद महां से कात्रज ले जाएंगे बेशक गुरुदेव का जो इस्थान है उस इस्थान पे ही उन गुरुदेव ने खुद ने कह दिया था कि अब मैं चंद घंटों का मेहमान हूँ, मुझे अच्छी आरादना कराओ, तो कि बहुत कोशिश कि हमारे देवी चिन बही ने और पुरी टीम ने, जितनी उनकी अनुमोदना करें उनकी कम है, लेकिन गुरुदेव ने कह दिया था कि बस आप सब अच्छी आरादना करना और मेरे सभी गुरुदेवों को, मेरा मचेर रजनामी और सभी भक्तों को, सभी को मेरा मिच्छा नुक्रम और आशिरवाद गुरुदेव ने कहा है, और कहा है कि कोई भी मेरे पीछे रोना मात, मेरे पीछे आरादना करना, मुझे नवकार बहुत प्यारा है, तो सब को बोलना कि बस नवकार की विश्यश आरादना करना, और 24 संग की हाजरी में, ऐसी लुमें अलाउट नहीं है, फिर भी, देवी चन जी ने हम सब को अंदर जाने दिया, सादू सादू जी बहुंतो को, शावक, शाविका को, और 24 संग की हा रादर में हुआ है, एक दम कोई हाई होई नहीं, बोलना कि बहुता करना, बोलना कि बजंदे लगाना है, बस मेरा समय हो चुका है, मुझे शान्ती से, मुझे अब मौविक शित्र में जाने दो क्या जैने बस वाट करो गुरू, क्या जै दर्शन पामू, क्या गो तू सर नामू क्या जैने बस वाट करो गुरू, क्या जै दर्शन पामू, क्या गो तू सर नामू गुरू मा, गुरू मा वत्सल मूरत, स्नेहल सूरत, जोवा परी नहीं मलशे तारावियोगे, ये गुरू माता, लाखो रदै टलवलशे अमृत जरती आखलरी थी, कौन निरखशे सामू क्या गो तू सर नामू गुरू मा, गुरू मा